कि क्लास में पाइथन प्रोग्रामिंग के अंदर बात करेंगे क्लास की अग्छेक्ट और यूज होती है और और यूज किया है उस्वह सांध डिस्कस किया करेंगे क्लास को समझते हुए आगे के तब बढ़ते हैं कि क्लास क्रियेट कैसे किया रहता है जैसे मैंने यहां पे लिखा क्लास कि और यहां पर हमने माल जए कि बाइक के नाम जबना तो हमने बी कैपिटल ने आने के अगर जो आप दिखते हैं वह सेम होना चाहिए केस वाइक दिया और वाइक का जो नेम है यहां पे हमने इसका नेम क्या होना चाहिए तो फिरहाल हम इसको ब्लैंक छोड़ें आज अगर वाज कुछ भी देज सकते इसमें बोल देते कि कितने गीर कवाई कि तो यहां पर हमने गीर इक्वल टू हमने जी रो करते हैं यह हो गई क्लास ट्रें ठीक है अब इस क्लास को मुझे कहीं क्लास तो इसको क्या लेते हैं किया करते हैं क्लास यहां पर दिदरिज एक इक दीन दिजे की वी इकवल टूढ आ अपर अब यहां पर यहां पर समझें आमनुसी १ी यह लतों को चाहिए किया क्लास को क्रे द्रिद ल्रत घुज़े हैं अबज़ेट प्ली 명त चाहिभेर हुआ है यह क्रिएट क्लास और यहां पर क्रिएट अबजेट ऑफ प्लाइब इसका समझी है हम यहां पर क्लास करेंगे और यहां तो इस क्लास को कॉल करेंगे यह तो तरीका हो अब सिंपल से बार समझते हैं इसका बेनिफिट क्या है अब मानेजिए कि मुझे यहां पर लोड करना है यहां पर लिखेंगे वी दॉट नेम एक्वल टू हमने बोल दिए यहां पर टीवीएस स्टार्ट शिक्रिए टीक है राइट में देन दी डॉट वियर दी डॉट गियर एक्वल टू हमने कर दिया पोड एक्वल टू हमने कर दिया पोड यह क्या हो गया सब लोड हो गया तो हमने क्लास को क्लास को अब्जेक्ट के ऊपर डाला आपको अब्जेक्ट बिल्कुल बिहेव करेगा आपकी क्लास के तरह देखाओ नेम और यहां पर देता हूं है पाइट ने तरह से वाइट वी डॉट ने ठीक है कि कॉमा यहां पर देते गया तो आपको जहां वेलू चाहिए और जेनल भी ले सकते हो अब इसको रण कीजिए अब इसको रण कीजिए अब इसको क्लीर करें तो पहले से जोएसा आगया नेल इस्टार्स टी अंगियर खोड़ अब यहां पर दो चीज़ आपने सीखा एक तो कैसे हम उसको क्रिएट करते हैं कैसे लोट करते हैं कैसे वैलो डालते हैं और कैसे वैलो लेते दों सब्सक्राइब क्या है हम क्यों इसका यूज करें यहां इसलिए क्योंकि अब जिसे कि हमने क्या साथ पर किसी और फाइल में इंपोर्ट करते हो तो कि होता क्या है वह क्लास ही होता है है कि अधिए फंक्शन की तरह काहां कि लिए क्रफिशन में आप एक क्रिक्मोरीशन एक कर सकते क्लास में कई सारे अनला अले रिटर्न कर सकते हैं अब चलिए एक और एक्जाम्पल तो नहीं पैर में डालेता हूं ताकि एक पूर्ट बाद में भेज़ गया। चलिए एक और एकदामपल हम आपको समझाते हैं। हम यहां पर फ़रेक डिफाइन करते हैं क्लास और क्लास में इंप्लोई के लिए हम करते हैं। ठीक है। और यहां पर कुछ खास नहीं करता हूं। अब यहां भी हम करते हैं। एकवल टू हमने यहां पर इंप को कॉल कर दिया। ठीक है। ऐसे ही इंपी तू हमने इंप को कॉल करते हैं। प्रें इंपी टू इकवल टू इंपी को कॉल करते हैं। ऐसे तीन चार पांच कर सकते हैं। ठीक है। नहीं यहां पर करते हैं। इंपी 1.エMP ID equal to 100 EMP2. EMP ID equal to 101 अशंद मैं आपकुष्ञ गवजी तासम्देश्ति का सम्देश्ति का सम्देश्ति जी हाँ एक बार हमने इच कर लिया अब इसको मैं अलग अलग वेरेबल्स पे डाल गे इसको अलग अलग यूज कर सकता हूं ठीक है सेम फाइल में या खिसी अलोनल फाइल में भी इसका यूज कर सकते है ठीक है अरवा होगा ओड़कि बताओंगा उसके बारे जाथ है क लास को समझा करें गया आपको लास कैसे कद यह करते हैं क्या है अब हम बात करते हैं किसके बारे में इसके बारे में क्या होता है इसके बारे में जाने के यहां पर हमने लिया क्लास करते हैं इसके अंदर हम क्या लिए करेंगे यहां लिखेंगे डिफाइन और अंडर्सकोर करते हैं इनिट आए गया आए इनिट और सेल्फ आटमेटिक आए पास आजाए तो इसको आप जो है नेम नं करका रहा है उसका आदिजिए और पास तो चाहिए इनिट किया अब इसके अंदर हम दो वेरेवल्स लेंगे हम लिखेंगे कि सेल्फ डॉट नेम एक्क्वल टू नेम जमाने पर नेम प्रूप करता है प्रूप कर दिया कि अधुआ यहां में इस प्रूप कर दिया यहां में इस नाम भी राइट पर सकते हैं जैसे में विश्ट्डू कर दिया यहां में इस इसको बोलते हैं क्या बोलते हैं कंस्ट्रक्ट एक है यहां पर हमने कंस्ट्रक्ट किया कि अब कंस्ट्रक्ट में हम यहां पर नाम डिफाइन डारेक्टी जाले हैं उसके जगा पी यहां पी हम डारेक्टी लिख सकते हैं कि सेल्फ कि यहां पर कॉमा कि एन इक्वाल टू ब्लैंग इसको टेक्स मान लिया जाएगा और एम इक्वाल टू जीरो एम इक्वाल टू जीरो और यहां पर लिखेंगे हम सेल्फ डॉट में इक्वाल टू एन और यहां पर आजाता है सेल्फ डॉट मार्क्स एक्वाल टू एम ठीक है अब बोलेंगे सार इन और एम क्या हो गया वह आगे हम आपके साथ डिसकॉस करेंगे जिसे यहां पर हमने इसको यहां पर आगर मालें जिसको कॉल करतें क्लास के बाद क्लास के बार लिखतें एस वान इक्वल टू हमने कॉन ले लिए और कॉन को अगर हम ब्राइकर ओपन क्लोज कर दिए तो बाई रिफूल्ड क्या होगा और नेम जोगा ब्लैंक होगा और मार्क्स जोगा जीरो होगा दिक रहा है लेकि यहां पर इंपुट डाल भी सकते हैं जैसे हम यहां कर दिया पूजा से फंक्शन होता है और मार्क में हमने कर दिया तो चैक शोगा लोड हो गया की तरह से हम फंक्शन लगाते हैं और इन्पूट कर सकते फंक्शन की तरह अब इसमें कम और हो सकता है यहां पर देखिए कि मैं एक और फंक्शन एक और यहां पर फंक्शन लगा जाता हूं डिस्पलेए के लिए तो डिए अफ डिस इस इस प्लेर हमने बताया तरह कि जोड़ी नहीं कि हम इन्पुट ले इस पर आके हैं कर सकते हैं जो है और इसके अंदर जो हमने कुछ और करवाना है परिंट करवाना है कि क्रिंट करवाना है मैं यहां पर निंग संथ में है कि अध्off कर दोडे से था कि यह लिए मैं आपकंड। मार्ट मार्क्स एज और कॉमा हमने यहां पर सैल्फ और सैल्फ को लेके मैंने यहां पर इसकी जो मार्क्स है वो मार्क्स को कॉल करा दिया ठीक है अब यहां पर हमने लिखा कौन एस वन कौन एस वन कौन पर कौन हमने स्टोर कर दिया इसके अंदर इंपुट डाल दिया ठीक है ना अब मुझे एस वन के अंदर कौन के अंदर डिस्प्लेया ना कौन जब कौन आएगा था पूरा आएगा ना दोनों फंक्शन आएंगे तो यहां पर हम करते हैं एस वन डॉट टी आइस डिस्प्लेय ब्राइकेट ओपन क्लोज है ठीक है ऐसा केंने भी क्या होगा कि पूजायन 500 यहाँ फ्रिंट हो यहां पर ना जोघ्रränा को और अवे अपना यहां बॉत बोलते हैं इसको बोलते हैं इसमें क्या किया सबसे इस चैल लिया ताकि क्या होगा सेल्फ यहां पर जो भी डालेंगे उसको अजीली कॉल कर सकते हैं तो हम यहां पर डिफाइन किया क्लास नेम इसके अंदे एक पंक्शन दिया जिसमें हमने डिफॉल्ट में थर्ड लिया इनिट होता है उसके बाद हमने अपने दो वैरेबल लिए ताकि हम क्लोंगों को मैंने रिफ नेने नाम के डौ अलग अलग बड़िया मतलब अब एन और एम आगे नीचे और वह उसको को स्ट्रॉक्टर बोलते हैं नीचे आगया आपका इंस्टेंस के अंदर हमने अपनी जो भी ऑप्रेशन थे उस ऑप्रेशन को मैंने किये और बागी चीजे भी अलग-अलग फंक्शन में कर सकते हैं और फिर बाद में हम अलग-अलग फंक्शन को यहां पर कॉल भी कर सकते हैं जैसे यहां पर देखिए हमने किया है सब्सक्राइब को देकर इसमें कि यहां पर यह होता है क्लास कहीं होता है क्लास के अलग-अलग फंक्शन को भी आपस में कॉपी कर सकते हैं कि क्लियर है अब चलिए हम बात करते हैं दो टाइप बनेवल्स बता दिया आपको मैंने कि जो विरेवल्स होते हैं इंस्टेंस विरेवल्स होते हैं और एक वहती है आपकी क्लास विरेवल्स या स्टेटिक्स विरेवल्स ठीक है को लगाया दोगा और आई लिखते हैं इनिट आ गया अब पूरा इनिट लिख भी सकते हो इस तरह से या टैब से स्लेक्ट भी कर सकते हो इनिट है क्यों सेलेक्ट कर लिजिए तो अपने आप अगया अब इनिट में मैंने आपे सैल्फ जो है रग दिया हुआ है वाइडि फोल्टिस में क्या है सैल्फ ले लिया है ठीक है सैफ लेने के बाद मैंने यहां पे रिखा किस्टाइल दॉट एक्स एक्कॉल टू टेन कर दिया अब यहां पर एक और फंक्शन लगा रहे हैं डिफाइन का अब डिफाइन में अब हम क्या करते हैं कि इसको मोडिफाई के नाम से बनाते हैं ठीक है इसको लिखते हैं एम ओडी मोडिफाई अब मोडिफाई में हम सेल्फ को कॉल करते हैं ताकि सेल्फ के सारी कंपोनेंट नीचे कॉल यूज़ कर सके हैं अब लिखते हैं सेल्फ डॉट एक्स प्लस इक्वल वाल ठीक है अब यहां पर हम यह इसको बोलते हैं यह होगा आपका कंस्ट्रॉक्ट मेथाड यह होगा आपका इंस्टेंस मेथाड ठीक है अब यहां पर देखिए हम दो लेते हैं एस वान इक्वल टू हम सेंपल बड़के लोग और फिर एस तू अगेर इक्वल टू यहां पर सैंपल टाईकल ओपिन प्लोज परए अब इसको प्रिंट करते है अब यहां पर लिखते हैं एक्स X in S1 equal और कॉमा यहाँ पे S1 क्योंकि यहाँ S1 dot X को ले लेते हैं अगें print print में यहाँ लेकते हैं X in S2 equal और फिर यहाँ पे हम करते हैं print print इसके अंदर print रिमा फिर देगा print रही चुक्त हो ला S2 S2 dot X ठीक है अब इसमें हम करते हैं again S1 equal to modifier मैं रिमा फिर देगा S1 dot modify अब modify वाला कर्म हमने कह किया है function को call कर लिया अब देखी क्या होगा अब मैं इसको print करता हूँ कि print X X in S1 equal यहां पर हम करते है S1 dot X कॉमा का नगूली आता इसको देखी किज़े पूरा स्क्रीन निखेगा और फिर अगें हम प्रीन्ट लेते हैं यहां पर X in S2 अब आपको समझ में आ जाएगा इस दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है S2 dot X अलंग करता हूँ यहां देखी S1 क्या था 10 था 10 है यहां पर 10 था यह 10 तिन का हुआ है जब तक हमने अपना modify वाला नहीं चला है जैसी modify चलाया क्योंकि modify था हम सिर्फ S1 पर चलाया थे तो यह modify वाला जो है automatic चल गया जिस कारण से result जो है आप देखिए S1 equal to LN क्योंकि modify में मैंने बुला हुआ है X plus 1 तो यह क्या हुआ कि आप जब अपना call कर लेने से यहां पर क्या समया है कि आप अपना class just call कर लेने इसका मतलब नहीं कि class के अंदर जितने भी functions है वो वर्क कर गया जी नहीं फंक्शन सारे लोड हो गया वर फंक्शन ट्रिगर नहीं होगा जब आप उस function को run करेंगी जैसे मैंने यहां पर इस वन डॉट मोडिफाई को run किया तब जाएके इसने एक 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 टी वैलू टेंट इसने प्लास वन किया पहले चीज़ समझा दूसरी चीज़ जो वैलू लोड हो गई है वह आपका लोड हो जाएगा क्योंकि यह सेल्फ पर इसमें गया है कंस्ट्रक्ट पर हुआ है इसले बागे सब पर होगा बासमझ में ज़र्क नहीं तो यह function ऊपर जो हमने इनिट सेल्फ किया इसका मतलब क्या हुआ कि आप यहां पर सारे operation कर सकते हैं जो की डिफॉल्ट लोड होते ही operation हो जाएगा इसका मतलब क्या हुआ है कि आप यहां पर और सारे अप्रेशन देंगे जो की और लेडी क्लास को कॉल करते ही हो जाएगा कि अध्यार कि नहीं है भाकि जो आप इन्हें इन्स्टेंस में थार्ट करते हैं यह तब यह तब ही रोगा जब आप इसको कॉल करेंगे कि कि माइब इसक्टेंस में यह पुद्ध कर दोबनाएगा कि यहां पर लोड नहीं हुआ हुआ है पहले आपना क्लास कम्पीट कर लिया क्लास कम्पीट करने के बाद उस क्लास को मैंने एक अब्जेक्ट के उपर लोड कर लिया दिखाने के लिए फिर मैंने आपको दोनों की वैलू यहां पर टेन प्रिंट होई है फिर मैंने एक पहली अब्जेक्ट के अंदर हमने आपने कि अब्जेक्ट करते हैं उसके अंदर जो भी आप फंक्शन करते हैं जो भी चरिए और प्रेंट करते हैं और फंक्शन लोड क्लास लोड होते ही हो जाता है ठीक है उसके बाद बागी जो आप इंस्टेंस में करते हैं और नहीं होगा और तब होगा जब आप उस फंक्शन क्लास करने के फंक्शन को कॉल जिसे यहां कि अब आपको मेरा कंसर समझाएं कि नहीं है इसमें आप जो रोनोबर टैन है इसमें आप उसको आप इसको नोट एक्स नुबार लगाएंगे वार्ट यहां पर दोपर यहां पर दखेंगे के अब आने की शोटा ओं सब्सक्राइबें यहां पर इस वंस किस पर नोट होगी यहां तो इसंपल सेमपल पर अब सेंपल डोट एकसाल क्या इस्टारी का पार्ट तो यहां पर आए गाई आए से यहां पर आपने लोट किया इसके उपर लोड होते हैं दो चीज़ां आपको है इसके अंदर की जितने भी फॉर्म लेज आपके लगा लाट लगाते हैं और अपर इसके अंदर दी गई सारे के सारव मेरें बदो तो आप है वसको भी कॉल गार सकते है और फॉंशन को भी कॉल गार ठीक है अभी तो शो बने कि नहीं साथ अभी तो दिकर इसमें नहीं इस भॉह सा इसना एक इनिश बाइट बाइट बसक्राइट इनिश लाइट पर इस लिए वाइट लेटे ना बाइवन शम्मझ लेश बाद करेंगे ना तो इसकी नेम इस पेस के बारे में जान पर चाहिए ठीक है इसको वीकषण समझगे को आपको आपको देखिए क्लास के अंदर मालेश मैंने असकी नाम का बनाएट ठीक है अब इसके अंदर एंड इक्वाल टू हमने टेन कर रहे हैं समझें अब मैं यहां पर आपना इसमें क्लास बनाया कि इसमें एंड़रे विद्वान की मैं पहले में हम करता हूं स्टुडेंट को तो माल लेजे हम यहां अब जोड़ी नहीं कि मैं स्टुडेंट को किसी डाले हम डारेक्ट भी उज़ कर सकते हैं इसे प्रींट के अंदर हमने एस्ट या एस्टी डार डारेक्टली हम एन को ले लें ठीक है यहां फिल्ट यहां कर देंगे एस्टी डार एन प्लास इक्वाल वान ठीक है सर्ट यहां पर एट कर आना है को बाइक रिम रखना मां किया इसके अंदर हम आपरेशन नहीं कर सकते हैं आपरेशन बाहर करना हो स्टी डाट यहां पर ले सकते हम लेकिन यहां पर स्टी डाट एन प्लास इक्वाल वान ठीक है कि हमें जोरी नहीं है क्लास को किसी अबजेक्ट पर कॉल करना हम डाट ली क्लास को भी यूज कर सकते हैं ठीक है जहां पर एक ग्रेवल के ऊपर उसको लूट करते हूं यहां पर हमने डारेक्ट ली इसको कॉल कर दिए ठीक है इसमें आगरा माली जी कि आप वैरेवल पर ढालते उसको बोलते इंस्टेंस नेम मेंपोर जैसे कि यहां पर मैने direct कर दिया कि s equal to st bracket open close ठीक है इसको बोलते है कि class के variables को हमने तो हम यहां पर क्लास को डारेक्ट भी यूज कर सकते हैं और इसका यूज भी कर सकते हैं ले सकते हैं ठीक है सर्ट बाकि वही है लगाने का तरीका है बाकि सब को सेम ही है इसकी प्रैक्टिस कीजिए क्लास में हम इस से लेवे कुछ एक्जामपल वगर आपको कराएंगे और फिर आगे के पुदब बढ़ेंगे ठीक है तो क्लास समझ में आ गया क्लास की मिनट फंटना मेंटर सेमिंग में आ गई है को दिक्कत तो नहीं है इसमिना कैसे करेंगे कब करेंगे क्या क्या चीजिए उसमें है और क्या वेलिफिट्स है सारे समझ में आगे इस है तो दिकल्स में देखिए तक बेसिक कंसेप्ट नहीं समझेगा तब तक मुश्किल हो जाएगा तो बेसिक कंसेप्ट हम समझ चुके अब आगे क्या झाल चुके झाल पखो